हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है पर्यायवाची शब्द। सबसे पहले हम जानते हैं पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं। एक शब्द के समान समान अर्थ देने वाले शब्द को पर्यायवाची शब्द कहते हैं। मतलब एक ही शब्द जिसके लिखने के ढंग अनेक हैं, लेकिन उसका मतलब हर बार सेम होता है, उसे हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसे फर्स्ट है अपमान। अपमान को हम और क्या-क्या कहते हैं? अनादर, निरादर जैसे और बहुत से ऐसे वर्ड हैं जिसका एक ही मतलब होता है, वो होता है अपमान। ऐसे शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं। आगे है अहंकार। अहंकार को और हम क्या कहते हैं? गर्व, घमंड। घमंड करना हम कभी कह देते हैं ना, इससे बहुत घमंड है, उसका मतलब भी अहंकार ही होता है। और अहंकार का मतलब भी गर्व होता है, गर्व का मतलब घमंड। इन सारे शब्दों का एक ही मतलब निकलता है, वो है अहंकार। नेक्स्ट है आँख। आँख को हम क्या कहते हैं? नेत्र, नयन, लोचन और भी बहुत से शब्द ऐसे हैं जिसका मतलब निकलता है आँख। इसी तरह ईश्वर, ईश, प्रभु, भगवान, परमात्मा, कितने ऐसे शब्द हैं जिस जिससे हम परमात्मा का नाम लेते हैं, ईश्वर को हम बहुत से ढंग से बुलाते हैं। ऐसे शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द बोलते हैं। नेक्स्ट है घर, सदन, भवन। नेक्स्ट पवन, हवा, वायु, आग, अनल, पावक। ठीक है बच्चों, ऐसे जो शब्द होते हैं इसे हम पर्यायवाची शब्द बोलते हैं, जिनके बोलने का ढंग, लिखने का ढंग तो हमेशा अलग-अलग होता है, लेकिन उनका मीनिंग हर बार सेम होता है, उसे हम पर्यायवाची शब्द बोलते हैं। ठीक है, वो I hope आपको समझ आ गई होगी। Thank you.